आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं सबसे पहले हमारे भारतीय जनता पार्टी का जो संकल्प है, गरीब की सेवा, किसान का सम्मान, नारी शक्ति वंदन, मध्यम वर्ग के साथ निवेश से युवाओं को रोजगार का अवसर, सुशासन से समृद्ध भारत, श्रमिक को सशक्त और वंचित को वरीयता, ये सब भारतीय जनता पार्टी का संकल्प है जो लगातार वर्षों से, जब से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बने हैं तब से ये काम सुचारू रूप से लागू है। और मैं जो बहुत महत्वपूर्ण विषय पर यहाँ चर्चा चल रही है, मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। स्वास्थ्य मंत्री जी भी यहाँ पर बैठे हैं, उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि जनता के हितों को ध्यान में रखते हुए आपने राजस्थान में स्वास्थ्य सेवाओं के लिए बहुत सारी घोषणाएं की हैं। निश्चित रूप से वो कारगर साबित होंगी, क्योंकि पूर्ववर्ती सरकार ने प्रदेश के अलावा मेरे महुआ विधानसभा क्षेत्र में बहुत सारी घोषणाएं की, लेकिन आज डेढ़ दो साल हो गया, उसके बावजूद भी वहां पर कोई काम नहीं हुआ। आपने मेरे विधानसभा क्षेत्र में एक सीएचसी की घोषणा की है और निश्चित रूप से 10 दिन के अंदर ही प्रशासन के अधिकारी जगह देखकर चिन्हित भी कर लिया कि वो सीएचसी कहां बनेगी। पूर्ववर्ती सरकार में मेरे जिला अस्पताल में विधायक कोटे से वहां के जो विधायक थे उन्होंने एक सोनोग्राफी की मशीन खरीदी, जिसकी बाजार की लागत 15 से 20 लाख रुपए थी, लेकिन 55 लाख रुपए में उस मशीन को खरीदा गया। और सबसे बड़ी बात ये रही कि 2 साल पहले जो उस मशीन को खरीदा गया वो 2 साल से लगातार अभी भी बंद है। और जब हमारी सरकार आई उसके बाद हमने उसको चालू करने का काम किया। घोषणाएं बहुत की पहल, पहली सरकार ने, लेकिन घोषणाओं पर अमल नहीं किया। वो खाली लोक लुभावनी घोषणाएं थी। मैं तो आपसे इतना ही कहना चाहूंगा कि हमारी सरकार ने जिस प्रकार से पूरे प्रदेश में बहुत सारी चीजों की जो डिमांड जनता के बीच में रखी, निश्चित रूप से पूरी होंगी। ये विपक्ष वाले कहते हैं कि गहलोत सरकार की चिरंजीवी योजना बहुत महत्वपूर्ण योजना थी, लेकिन हम जब गांव में रहते हैं, गांव के लोग हमसे पूछते हैं कि साहब मेरे इलाज में 5 लाख रुपए का खर्चा आया, लेकिन हॉस्पिटल वाले सरकार को 25-25, 30-30 लाख रुपए का बिल पेश करते थे और सरकार से पैसे उठाने का काम करते थे। जनता को गुमराह करने का अशोक गहलोत की सरकार ने काम किया। मैं आपसे इतना ही कहना चाहूंगा कि हमारी जो सरकार है, निश्चित रूप से मेरे विधानसभा क्षेत्र का जिला अस्पताल जो बहुत महत्वपूर्ण जगह है महुआ, वहां पर पर डे एक लाख रुपए की वहां पर जांचें होती हैं। पूर्ववर्ती सरकार के समय हॉस्पिटल में एक भी जांच नहीं होती थी, सब प्राइवेट लैब में वहां पर जांच हुआ करती थी। मैं मंत्री जी से यह कहना चाहूंगा, महुआ आगरा जयपुर के बीच में पड़ता है, इसलिए मेरे जिला अस्पताल को रेफरल घोषित किया जाए, एक ब्लड बैंक की स्थापना भी वहां पर की जाए। और सालिमपुर एक बहुत बड़ा मुख्यालय है, ग्राम पंचायत है, वहां पर एक पीएचसी की भी घोषणा आपके मार्फत होनी चाहिए। मंडावर एक अलग से उपखंड है, वहां पर अभी सीएचसी है। मेरी मांग है कि उस सीएचसी को उपजिला अस्पताल में आप क्रमोन्नत करें। मैं मेरी सरकार से यही कहना चाहूंगा, जिस प्रकार का बजट पूरे प्रदेश को सभी विभागों में दिया है, निश्चित रूप से पांच वर्ष तक पूरी दीनहीन गरीब जनता के हितों का ये बजट है और निश्चित रूप से हम इसको पूरी तरह कामयाब रहेंगे। मैं पुनः सभापति से यही कहूंगा कि आपने मेरे को समय दिया, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।
श्रीमती गीता भरवाड़।